जी नमस्कार रिशब राशिवाले ही समझ लें कि पढ़ाई लिखाई में मन लग जाए तो सब कुछ आसान है और हर चीज को परिशानी समझना शुरू कर दें तो हर चीज मुश्किल है आपके लिए मिले जुले हालात हैं आपका दिल करता है कि अपनी पढ़ाई में लगन बढ़ाई जाए पर दूसरी ओर आप ऐसा चार हैं कि सब कुछ बिना मेहनत के ही हो जाए मितुर राशी वालों के लिए घर परिवार की खुशियां बनाया रखना आसान है पर अपने मन में बिठाए हुए असंतोश को दूर करना मुश्किल है इसलिए किसी से भी कोई चूपती हुई बात न कहें थोड़ा सा धैरे तो रखना ही पड़ेगा करक राशी वालों की कोशिशें अगर अपने काम काज में लगी रहेंगी तो जिंदगी का रास्ता सुगम होता चला जाएगा वैसे भी सफलता पाने का समय है जिसके चलते अपनी काबलियत को और ज्यादा तराशने की जरूरत पड़ेगी सिंग राशी वालों के लिए स्थितिय है कि पैसे से जुड़े फैसलों के प्रतिया आपका नजरिया साफ होता चला जा रहा है फिर भी जो थोड़ी बहुत मन में भ्रांतिया रही है उन्हें भी दूर कर देने की जरूरत है क्योंकि अभी भी हालात ऐसे हैं कि किसी भी तरह के बड़े खत्रे से फिल हाल आपको बचना ही होगा कने राशी वालों के लिए पैसे का आगमन भी ठीक है पर पैसे की जरूरते भी बढ़ रही है ऐसे में कई तरह के मानसिक दबाव बढ़ सकते हैं अपने पैसे से जुड़े लाब को ध्यान पूरोग देखें तो आपको इस बात का आभास होगा कि आपकी जरूरते पूरी हो जाएंगी और कोई कमी नहीं रहेंगी तुला राशीवालों को अपनों के लिए बहुत कुछ करना है इसलिए बहुत सारी चीजों को कबूल भी करना है हर चीज आपके हित्मे ही हो जाए ऐसा होता नहीं है इसलिए अपनों की जूरुतों को पूरा करने के लिए थोड़ी सी उधारता तो दिखानी है पड़ेगी प्रिश्चिक राशीवालों की दोस्तों से बहस चिड़ सकती है और मनमटाव हो सकता है इसलिए किसी भी बात के चलते आप अपना नुकसान न करें ऐसा करने के लिए आपको अपने अंदर बहुत सारी विनमरता भी लानी पड़ेगी धनू राशीवालों को कामकाज के प्रती थोड़ी सी तवज्जो बनाये रखने से आपका प्रदर्शन बढ़ जाएगा पर उसके बहुत अच्छे नतीजे प्राप्त होंगे जो आपको जिन्दगी में किसी अच्छे मुकाम तक ले जाएगे इसलिए अपनी मेहनत से बहुत कुछ पा लेने का समय मकर राशी वालों को ये समझना है कि घर परिवार में रिष्टों की अच्छाई आपके लिए भरपूर बनी हुई आपका मन भी लग रहा है कि अपनों के साथ समय वित्वित किया जाए ताकि खुशियों भरा महौल आपके लिए बना रहे कुम राशी वालों की मांसी कुतल पुतल बहुत है इसलिए चुनौती भरा समय इस समय की परिशानी ये भी है कि आपके अच्छे भले फैसले गलत भी हो सकते है मीन राशी वालों के लिए कोई प्यार का रिष्टा खुशियों का कारण बन सकता है समय आसान नहीं है बहुत सारी रुकावटे भी है फिर भी अपनों से तालमेल बनाये रखने से फायदा जरूर हो सकता है ये थाजी आप सब के लिए आज का राशी वालों आपका बहुत बहुत धन्यवाद हर रोज की तरह मुझसे जोड़ने के लिए कर दो सकता है